Good morning students, welcome to the Nilesh Academy. आज जो है हम NCERT class 8 chapter 4 history के सॉल्यूशंस को देखेंगे, जो कि है आपका tribals Dikus and the vision of golden age. तो इसके हम सॉल्यूशंस को देखने वाले हैं, जो कि आप सभी स्टूडेंटों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो जिन स्टूडेंटों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है वो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब प्लस बेल आइकन दबाना भी ना भूलें। तो चलते हैं हम इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। और यदि आपको मेरे हैंड रिटन नोट्स या वीडियो परचेस करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर भी आप मुझे कॉल या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो चलते हैं हम जो है चैप्टर हमारा 4 जो है इसको स्टार्ट करते हैं। इसके सोल्यूशंस को हम देखते हैं, जो कि आपके बुक के पेज नंबर 49 पर गिवेनेबल है। तो फर्स्ट आपसे क्या पूछा है, फिल इन द ब्लैंक्स. हमें जो है आ, कुछ fill in the blanks given है जिनके हमें आंसर्स बताने हैं। तो फर्स्ट आपसे क्वेश्चंस पूछा गया है कि जो ब्रिटिशर्स होते थे, ब्रिटिशर्स डिस्क्राइब द ट्राइबल्स, जो पीपल्स होते थे, ट्राइबल जो पीपल होते थे, आदिवासी जो लोग होते थे, ब्रिटिश जो लोग होते थे या अंग्रेजों ने आदिवासियों को किस रूप में वर्णित करा। तो ब्रिटिश जो लोग थे उन्होंने एक प्रकार से वाइल्ड एंड सेवेज, ठीक है ना, नहीं कि जंगली या जिसे हम बोलते हैं बार्बर या जंगली रूप में जो थे आदिवासी लोगों को वर्णित करा। तो फर्स्ट इसका आंसर हो जाएगा हमारा वाइल्ड एंड सेवेज। ठीक, नेक्स्ट सेकंड हमसे पूछा गया है the method of the sowing seeds, ठीक है ना, jhum cultivating is known as. Jhum jhum जो खेती होती थी उसमें जो बीज बोने के जो तरीके को किस तरीके से बोते थे, तो वो एक प्रकार से बिखेर दिया करते थे, ब्रॉडकास्ट कर देते थे, फैला देते थे, ठीक है, यानी कि जिसे हम बीज बिखराव या फैलाव जिसे हम बोलते हैं। तो सेकंड हमारा जो है ये आंसर हो जाएगा। थर्ड आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि the tribal chiefs got land titles in the central India under the British land settlements. मतलब मध्य भारत में जो ब्रिटिश होते थे, ठीक है, मध्य भारत में ब्रिटिश जो भूमि बंदोबस्त करते थे, ब्रिटिश भूमि ब्रिटिश जो भूमि बंदोबस्त के अंतर्गत जो ये आदिवासी जो मुखिया होते थे उनको किसका स्वामित्व मिला था, तो उन्हें एक प्रकार से लैंड यानी कि भूमि का जो था उन्हें स्वामित्व देखने को मिला था। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, भूमि हो जाएगा, तो भूमि का स्वामित्व उन्हें मिल जाएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे कि जो फोर्थ हम देखेंगे कि जो ट्राइबल्स थे, ठीक है ना, tribals went to work in the tea plantations of Assam, यानी कि क्या हुआ कि असम के जो चाय बागान होते थे, ठीक है ना, असम के चाय बागानों और बिहार की जो कोयल माइंस होती थी, ठीक है ना, बिहार की कोल माइंस यानी कोयले खदान जो जिन्हें हम बोलते थे, तो असम के चाय बागानों और बिहारों के कोल माइंस में काम करने के लिए आदिवासी जाने लगे। नेक्स्ट जो आपका सेकंड क्वेश्चन पूछा, सेकंड क्वेश्चन आपके जो बुक के पेज नंबर, पेज नंबर आपके 50 पे गिवनेबल है। स्टेटमेंट वेदर ट्रू और फॉल्स, आपको जो स्टेटमेंट्स जो गिवन है उसके बारे में आपको ट्रू और फॉल्स बताना है। तो फर्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा है, jhum cultivators plough the land and sow seeds, मतलब जो झूम यानी कि झूम काश्तकार जमीन की जुताई करते और बीज रोपते थे। तो झूम कल्टीवेटर नहीं ज़मीन की जुताई करते थे, एक्चुअली में झूम जो होती थी वो एक्चुअली में खेती करने का एक तरीका होता था। तो भूमि की कटाई या जिसे हम बोलें जुताई कौन करता था, तो वो करते थे शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स। कौन करता था? शिफ्टिंग कल्टीवेटर, ना कि झूम कल्टीवेटर्स। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा फॉल्स। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? फॉल्स। सेकंड आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि जो आ, क्या बोलते हैं संथाल्स होते थे, ठीक है ना, संथाल्स, ठीक है, संथाल ये जो व्यापारी होते थे, व्यापारी संथालों से क्या करते थे, ये कोकून्स खरीदते थे, ठीक है ना। व्यापारी जो थे वो संथाल से कोकून्स खरीदते, यानी कि जिसे अपन कृमिकोष बोलते हैं। तो व्यापारी लोग क्या करते थे, व्यापारी लोग संथालों से कृमिकोष खरीद कर उसे क्या करेंगे, पाँच गुना, ठीक है ना, eight five times purchase price, यानी कि जो भी उनने खरीदी है, जो भी उनने कोकुन्स जो जिस रेट में खरीदी है उसके पाँच गुना रेट्स में जो थे वो बेचा करते थे व्यापारी, ठीक है ना। तो यानी कि क्या हो जाएगा कि व्यापारी संथालों से जो ये कोकुन्स खरीदी है उसको पाँच गुना रेट से क्या करते थे, बेचते थे, ठीक है ना, पाँच गुना कीमत पर बेचते थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा सेकेंड क्वेश्चन का। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है, थर्ड आपसे क्वेश्चन पूछा गया है हिज फॉलोवर्स, ठीक है, यानी कि जो बिरसा के जो अपने अनुयायी होते थे उन्होंने आवाहन किया कि वो अपने शुद्धिकरण के लिए, अपने शुद्धिकरण के लिए क्या करें, ड्रिंकिंग जो है, ड्रिंकिंग लिक्योर यानी कि जो मदिरा है, सेवन है, उसका सेवन करना छोड़ दें, ठीक है। और stop believing, stop believing that means जो भूत प्रेत, जादू टोना, ठीक है ना, भूत प्रेत एंड जादू टोना पे जो भी आप बिलीव कर रहे हैं उसे रोक दें। तो ये किसने कहा था, तो ये बिरसा मुंडा ने अपने अनुयायियों से आवाहन किया था, अनुरोध किया था। तो इसका आंसर क्या होगा, तो इसका आंसर आप देखेंगे तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो ट्रू हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, ट्रू आंसर आपको इसका देखने को मिलेगा। नेक्स्ट फोर्थ आपसे क्या पूछा गया, फोर्थ आपसे पूछा गया है कि द ब्रिटिशर्स, ठीक है ना, वांटेड टू, यानी कि जो अंग्रेज थे, अंग्रेज आदिवासियों की जो जीवन पद्धति होती है, ठीक है ना, जो रख रखाव होता था उसको बचाए रखना चाहते थे। तो इसका आंसर आप देखेंगे तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा, गलत हो जाएगा। कभी भी ब्रिटिशर्स जो रहेंगे इन आदिवासियों को कभी भी प्रिजर्व यानी कि कभी भी जिनकी जीवन पद्धति को कभी नहीं बचाने वाले हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर गलत हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारे जो हैं फर्स्ट में जो थे वो फिल इन द ब्लैंक्स था, सेकंड जो था हमारा ट्रू फॉल्स था। तो ये दोनों हमारे जो पार्ट्स हैं वो कंप्लीट होते हैं। नेक्स्ट जो है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड, उसको देखते हैं। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, what problem did shift cultivators face under the British rules. तो थर्ड क्वेश्चन क्या हो जाएगा कि जो ब्रिटिश शासन में झूम काश्तकारों या जिसे हम बोलते थे घुमंतु काश्तकारों को किन समस्याओं का सामना करना पड़ता था। ठीक है, ये आपसे क्वेश्चन है। तो आप देखोगे कि ब्रिटिश सरकार में क्या हो जाएंगे, आपको एडमिनिस्ट्रेटिव या इकोनॉमिक आपको कई कारणों से जो ये घुमंतु होते थे या झूम काश्तकार जिन्हें हम बोलते थे उन्हें बसाने की कोशिश की गई। ठीक है ना, तो चाहे वो प्रशासनिक की बात करें चाहे आर्थिक रूप से अपन बात करें, तो आर्थिक कारणों से या प्रशासनिक कारणों से, ठीक है ना, रीज़न ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या करा, इन्हें इन काश्तकारों को बसने के लिए मजबूर करना पड़ा। ठीक है, हालांकि क्या होगा कि इनके पास क्या रहेंगे, हल की खेती, ठीक है ना, हल ploughed cultivation did not prove to be help to this jhum cultivators. यानी कि क्या हो जाएगा कि जो हल, अब उन्हें क्या कर देंगे, झूम खेती क्या होती थी कि भाई ये आदिवासी जो लोग होते थे वो जंगलों में जाके आ, खेती किया करते थे या अनाज को फेंक दिया करते थे, तो उस वजह से वहाँ पर अनाज या बीज उग जाते थे। लेकिन अब क्या करा इन्हें ब्रिटिशर्स ने, ब्रिटिशर्सों ने इनको मजबूर किया और बोला कि आप एक काम करो, हल ले लो और इस हल से क्या करो, खेती करना चालू कर दो, हम आपको एक ज़मीन का टुकड़ा दे देते हैं। तो लेकिन अब ये जो हल रहेगा, हल की खेती, ये जो झूम काश्तकार रहेंगे इन्हें पसंद नहीं आएगी या मजबूरन जो रहेगा इस प्रकार से ये लोग खेती करेंगे और ना ही इनको क्या होगा, प्रॉफिट होगा, इन्हें क्या करना पड़ेगा, अपना नुकसान उठाना पड़ेगा इतनी मेहनत करने के बाद भी। तो इस प्रकार जो झूम खेत, झूम काश्तकार जो रहेंगे उन्हें नुकसान उठाना पड़ेगा। और सेकेंड क्या हो जाएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट कि अंडर द फॉरेस्ट लॉ, ठीक है ना, ये जो न्यू ब्रिटिश जो रहेंगे, ब्रिटिश लोग जो रहेंगे, एक नई वन पद्धति या वन नई वन कानून ले आएंगे जिसकी वजह से ये घुमंतु का जीवन भी आपको प्रभावित देखने को मिलेगा। ठीक है, ये क्या करते थे, घुमंतु जो काश्तकार होते थे वो एक वन के छोटे से टुकड़े पर अपना जीवन यापन कर लेते थे। बट लेकिन इन्हें अब क्या करेंगे कि वन नए वन वन का क्या होगा, एक नया कानून आ जाएगा। तो उस नए कानून में क्या हो जाएगा, अंग्रेज क्या करेंगे कि इनको जंगलों पर इनका नियंत्रण बढ़ा देंगे। ठीक है ना, ब्रिटिशर्स क्या करेंगे, अपने आप में इन जंगलों पर अपना एक नियंत्रण बढ़ा लेंगे और वो एक प्रकार से क्या करने लग जाएंगे, इनको शोषण करने लग जाएंगे कि नहीं आप जो हैं जंगल में नहीं आ सकते हैं, झूम खेती नहीं कर सकते हैं, हम आपको एक ज़मीन का टुकड़ा दे देंगे, उस पर आप खेती करो। तो इस प्रकार से आप देखोगे कि ये जो घुमंतु काश्तकार जो रहेंगे, एक तो उनसे स्वतंत्रता उनकी छीन ली जाएगी, ठीक है ना, उनकी स्वतंत्रता एक प्रकार से क्या करेंगे ये लोग खत्म कर देंगे। और कई लोग जो होंगे अपने जीवन यापन के लिए क्या करेंगे, आजीविका तलाशने के लिए, जैसे आपको मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही बताया है कि चाय बागान जो रहेगी उसमें काम करने लग जाएंगे, या बिहार के जो का, कोल माइंस है उसमें काम करने लग जाएंगे। तो इस प्रकार से कई सारे जो आदिवासी जो लोग हैं उन्हें अपनी आजीविका चलाने के लिए मजबूरन जो है इन्हें अपना घर बार छोड़कर असम और कोयले की चाय बागान में काम करना पड़ जाएगा। तो इस प्रकार से कई जो है वो समस्याएं देखने को मिलेंगी आपको घुमंतु आदिवासियों के के साथ, या मैं बोलूँ घुमंतु आदिवासी जो रहेंगे ये कई सारी समस्याओं का सामना इनको करना पड़ेगा। अब जो है हम क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपसे क्या पूछा है कि how did the power of tribal chiefs, ठीक है, ट्राइबल चीफ्स पावर जो थी उनकी change under the colonial rules, ठीक है, यानी कि जो औपनिवेशिक शासक जो थे, औपनिवेशिक शासक के तहत आदिवासी जो मुखिया थे, आदिवासी मुखियों की ताकत में क्या-क्या परिवर्तन आपको देखने को मिले। तो उसका जो है हम फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो आप देखोगे कि इसमें कई सारे आपको बदलाव देखने को मिलेंगे, ठीक है ना, चाहे उनकी इंजॉय की बात करी जाए या उनकी इकोनॉमिक पावर की बात की जाए, तो ऐसे कई सारे जो है आपको इसमें चेंजेस देखने को मिलेंगे, या बोलें जिन्हें प्रशासनिक या औपनिवेशिक जो शासक थे वो कंट्रोल कर रहे थे। तो इनकी ताकतों में कई सारे आपको बदलाव देखने को मिलते हैं। फर्स्ट क्या देखने को मिलेंगे कि ये जो आदिवासी जो रहेंगे, आदिवासियों के जो मुखिया रहेंगे, उनमें क्या होगा कि प्रशासनिक अधिकार जो रहेंगे वो क्या होते चले जाएंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव पावर वो खत्म होते चले जाएंगे, ठीक है ना। तो प्रशासनिक कार्य धीरे धीरे क्या होते जाएंगे, खत्म होते चले जाएंगे, और उन्हें ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा किए गए जो भी नियम जो भी उन्होंने बनाए हैं, ठीक है, ब्रिटिश अधिकारियों के द्वारा जो भी नियम बनाए हैं उनका पालन करने के लिए क्या किया जाएगा, मजबूर किया जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट ये हो जाएगा कि ए, क्या हो जाएगा कि धीरे धीरे प्रशासनिक अधिकार खोते गए और ब्रिटिश अधिकारियों के, के द्वारा जो भी रूल्स नियम बनाए गए हैं उनको पालन करने के लिए मजबूर करने लग जाएंगे। तो फर्स्ट पॉइंट ये देखने को मिलेगा आपको। सेकंड क्या हो जाएगा कि जो आदिवासी मुखियाओं को जब अंग्रेज अधिकारियों, ठीक है, अंग्रेज अधिकारियों को क्या करना पड़ा था, नजराना देना पड़ता था, एज ए गिफ्ट देना पड़ता था, ठीक है ना। तो अंग्रेज के जो प्रतिनिधि के जो रूप में जो अपने समूह को अनुशासन भी बनाए रखने के लिए ये लोग बोलते थे कि आपका जो ये ग्रुप है ना इसको अनुशासन करो। तो इनको एक तो ब्रिटिशर्स लोगों को क्या करो, एक तो नजराना देना पड़ता था, दूसरा इन्हें अनुशासन में रखना भी होता था कि इनको आप जो है ऐसे नहीं घूमने देना, ये वो फला। तो इनके ऊपर ये ज़बरदस्ती ये जो ब्रिटिशर्स लोग जो थे वो क्या करते थे, एक प्रकार से उनको अनुशासन रखने के लिए मजबूर करते थे।
और जो आदिवासी जो मुखिया होते थे उनके पास जो ताकत जो पहले थी वो अब ताकत नहीं रहेगी, वो धीरे धीरे किसके कहने पे कन्वर्ट होते चले जाएंगे, एज ए ब्रिटिशर्स के तहत अपने कार्य के प्रति क्या होते चले जाएंगे, मजबूर होते चले जाएंगे, लाचार बनते चले जाएंगे, ठीक है। जिस तो इसी कारण से जो लोग रहेंगे वो अपने खेत या जिसे झूम कल्टीवेटिंग जो था उसको छोड़कर वो कहाँ जाने लग जाएंगे, जैसे चाय बागान में काम करने लग जाएंगे, या फिर बिहार की जो कोल माइंस है उसमें मजबूरन उन्हें काम करना पड़ेगा। तो ऐसे कई सारे जो मुखियास जो रहेंगे उन्हें मजबूरन क्या करेंगे, अपनी धीरे धीरे जो ताकत है वो धीरे धीरे खत्म होती चली जाएगी, ठीक है। और ये एक प्रकार से फंक्शनिंग काम, ट्रेडिशनल फंक्शन वाला काम करने लग जाएंगे कि जो अंग्रेज लोग कहेंगे वो धीरे धीरे उन्हें मजबूरन करना पड़ जाएगा। तो इस प्रकार से आप देखोगे कि औपनिवेशिक शासन को जो, जो शासन के जो तहत रहेंगे आदिवासी जो मुखिया, उनकी जो पावर है धीरे धीरे कम होती चली जाएगी। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ। नेक्स्ट अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। अब नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आपसे क्या पूछा है, what accounts for the anger of tribal against the Dikus, ठीक है, यानी कि दिकुओं के खिलाफ आदिवासियों के गुस्से के क्या कारण थे, ठीक है, दिकुओं के खिलाफ आदिवासी के गुस्से का क्या कारण था, इसको हमें देखना है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि आखिरकार ये दिकूज का मतलब क्या होता है, ठीक है ना, दिकूज। तो आप देखोगे कि दिकू का मतलब होता है बाहरी लोग, ठीक है ना, आउटसाइडर, साइडर लोग होते थे, who among the British like, ठीक है ना, जो कौन होते थे आउटसाइडर लोग, बाहरी लोग कौन होते थे, जैसे कि साहूकार, मनी लेंडर्स, ट्रेडर्स व्यापारी, जमींदार, कंस्ट्रक्टर, ठीक है, यानी कि ठेकेदार, ब्रिटिशर्स अंग्रेज लोग, ये लोग सब क्या होते थे, एक प्रकार से दिकूज होते थे, ठीक है ना, बाहरी लोग होते थे, जिनको, जिनके खिलाफ क्या करेंगे, इन दिकुओं के खिलाफ आदिवासियों के गुस्से के कारण आपको देखने को मिलेगा। तो फर्स्ट आपको पॉइंट देखने को मिलेगा ट्राइबल, क्या होगा कि आदिवासी क्या करते थे, झूम खेती करते थे, ठीक है, लेकिन अब अंग्रेजों के आने से मजबूरन उन्हें क्या करना पड़ेगा, ये झूम खेती जो ये व्यवस्था है, ये जो इस प्रकार से जो ये कृषि कर रहे हैं उसको बंद करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये जो कृषि का जो पालन है वो झूम खेती या भूमि बंदोबस्त करना भी, इंट्रोड्यूस्ड लैंड सेटलमेंट करना भी प्रारंभ हो जाएगा और इनको झूम खेती बंद कर देंगे, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट तो ये हो जाएगा कि आदिवासी क्या करेंगे, झूम खेती करना बंद करवा देंगे ये लोग, ठीक। सेकंड क्या हो जाएगा कि क्या होगा कि ये जो व्यापारी लोग आएंगे, ठीक है ना, ट्रेडर्स या साहूकार जिन्हें हम बात कर रहे हैं, ठीक है ना, व्यापारी या मनी लेंडर साहूकार कर रहे हैं, तो क्या हो जाएंगे कि ये बहुत सस्ती दर पे क्या करेंगे, वन से जो भी सामान जो खरीदते थे वो क्या करेंगे, उन बहुत सस्ती दर पर व्यापारी लोग इनसे सामान खरीद लेंगे, वन से जो भी चीज़ें उप-, उपज जाएंगी, ठीक, जैसे कि अपने कोकून्स देखे थे अभी थोड़ी देर पहले।
तो ये जो साहूकार जंगली लोग क्या करेंगे, जंगल आएंगे और उन्हें बहुत कम कीमत पर वो चीज़ें खरीद लेंगे और उन्हें क्या करेंगे, उच्च ब्याज दर पर, ठीक है ना, ज़्यादा टैक्सेस, ज़्यादा जो परसेंटेज पे क्या करेंगे वो दे देंगे, लोन दे देंगे एक प्रकार से, ठीक है ना, हाई इंटरेस्ट लोन दे देंगे। मजबूरन उन्हें चाहिए नहीं, लेकिन फिर भी क्या कह देंगे कि नहीं नहीं ले लो आप तो हाई लोन पर, ये हम आपको पैसे दे देते हैं, कैश दे देते हैं, ज़्यादा पैसे दे देते हैं, लेकिन क्या करेंगे, उच्च ब्याज दर पर दे देंगे। अब ये तो बेचारे भोले भाले रहेंगे, इनोसेंट रहेंगे, गरीब लोग रहेंगे, तो ये इनके जा-, जाल में क्या हो जाएंगे, फंस जाएंगे ये लोग, ठीक है। तो अब ये क्या होंगे कि कम दाम में तो अपनी, अ, वस्तु बेच देंगे और इन्हें ज़्यादा इंटरेस्ट पे, ज़्यादा लोन इनको पैसे, हाई इंटरेस्ट पे इन्हें पैसे दे देंगे ये साहूकार लोग, ठीक, या व्यापारी लोग। तो अब ये जो लोग रहेंगे ये भोले भाले रहेंगे, फंस जाएंगे इन साहूकारों के जंग, अ, जाल में फंस जाएंगे, जिसे मैं बोलूँ या व्यापारियों के जाल में फंस जाएंगे। तो ये धीरे धीरे क्या हो जाएंगे, एक प्रकार से कर्जदार बन जाएंगे। क्या बन जाएंगे ये, एक प्रकार से धीरे धीरे कर्जदार बन जाएंगे, जो कि एक प्रकार से ये इस दलदल में फंस जाएंगे कि ये कर्जा कभी भी चुका नहीं पाएंगे, ठीक है ना। तो इस वजह से भी ये जो आदिवासी जो लोग रहेंगे, इन साहूकारों, ये बाहु-, बाहरी जो लोग हैं या जिन्हें हम दिकूज बोल रहे हैं, इन पर इनका गुस्सा आपको देखने को मिलेगा। अब हम देखेंगे क्वेश्चन, अब हम देखेंगे नेक्स्ट पॉइंट। तो नेक्स्ट पॉइंट आप देखोगे by the introduction of forest law, ठीक है ना, वन कानून के तहत ये क्या करेंगे, वन कानून के तहत ये लोग क्या करेंगे, इन आदिवासियों को जंगल से खदेड़ देंगे, ठीक है ना। ब्रिटिशर्स लोग क्या करेंगे, इन्हें जंगल से खदेड़ देंगे। तो इनका जो जीवन यापन है या मैं बोलूँ इनका जो काम काज है, ये बेघर हो जाएंगे, ठीक, और एक प्रकार से कामकाज के लिए ये दर बदर भटकते रहेंगे। तो इस वजह से भी ये लोग क्या होंगे, ये गुस्सा हो जाएंगे इन दुखों से, ठीक, जिसकी वजह से उन्हें मजबूरन जो है, अ, बगानों में, कोल माइंस में मजदूरी, इस प्रकार से आदि कार्य करने के लिए ये लोग मजबूर हो जाएंगे। तो ये आपको आदिवासियों को, आपको दिकुओं के खिलाफ जो है गुस्सा आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए नेक्स्ट हम जो है क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन नंबर सिक्स पूछा है, what was Birsa vision of golden age, ठीक है, तो बिरसा का स्वर्ण युग का सपना क्या था, ठीक है ना। और what do you think, यानी कि आपको क्या लगता है कि, अ, जो इस तरह के जो, अ, दर्शन के क्षेत्र में या जो सपने हैं कि लोगों को क्यों आकर्षित करते होंगे, ठीक है ना, ठीक है ना, पीपल ऑफ the reason आखिरकार क्यों लोगों को जो है अपनी ओर खींचते हैं, आकर्षित करते होंगे। तो हम देखेंगे बिरसा भगवान talk about the golden age, ठीक है ना। तो बिरसा जो भगवान रहेंगे, बिरसा जो, अ, मुंडा रहेंगे, वो क्या करेंगे, एक प्रकार से ऐसे युग की, ऐसे सतयुग की कल्पना करेंगे, सत के बारे में लोगों को या आदिवासियों, आदिवासी लोगों को बताएंगे कि आखिरकार किस तरह से, किस तरीके से एक अच्छा जीवन जो है वो बिताया जा सकता है, ठीक।
उन्हें वो टटीबंदी बनाएंगे। और क्या बोलेंगे वो लोग कि वो एक क्या करें कि ये जो प्राकृतिक जो झरने हैं इनका दोहन करना बंद कर दें, बाग या पेड़ लगाएं, खेती करें, कृषि करें, इस तरीके से अपना जीवन यापन जो है वो स्टार्ट कर दें, ठीक है ना। इनका दोहन ना करें, आप क्या करें, खेती करें, कृषि करें, पेड़ लगाएं, पेड़ पौधे लगाएं। इस प्रकार से वो क्या करेंगे, एक युग की कल्पना करेंगे हमारे बिरसा भगवान या जिसे मैं बोलूँ बिरसा मुंडा जी, ठीक। और क्या होगा इस युग में, वो बोलेंगे कि आदिवासी क्या करें कि एक दूसरे को मारे ना, झगड़े ना, एक दूसरे से कभी भी क्या करें, लड़ाई ना करें, ठीक है। ट्राइबल सोसाइटी में जो भी लोग हैं वो एक दूसरे से नहीं लड़ें और साथ ही साथ क्या करें, वो एक प्रकार से ईमानदारी वाला जीवन यापन करें। और बिरसा मुंडा जो है वो एक प्रकार से एक स्वर्ण युग में भी क्या बताएंगे, वो एक प्रकार से एक सुधारी आदिवासी या सुधार समाज के, जिसे हम बोलें आदिवासी समाज के रूप में शामिल करना भी रहेगा। वो ये बोलेंगे इस ट्राइबल सोसाइटी में कि आप जो हैं कभी भी दारू का सेवन ना करें, लिक्योर, ठीक है, दारू का सेवन ना करें, बुराइयां ना करें या अस्वच्छ ना रहें, और जादू टोना, ठीक है ना, जादू टोना, भूत प्रेत, इन पे भी आप जो हैं विश्वास ना करें, ये मिशनरीज पे आप विश्वास ना करें, साहूकार पर आप विश्वास ना करें, ट्रेडर्स पे, यूरोपियन अंग्रेजों लोगों पर विश्वास ना करें। तो इस प्रकार से जो बिरसा भगवान हैं वो अपने युग की, एक स्वर्ण युग की कल्पना करेंगे। और कहीं ना कहीं ये आदिवासी लोग इसलिए आकर्षित होंगे क्योंकि क्या रहेगा कि ये जो बिरसा जो जिन दोषों या सभी गुण दोष या बाहरी ताकतों के बारे में बता रहे हैं, वो एक प्रकार से उनके कहीं ना कहीं उनके दुख का कारण या उनके पीड़ा का कारण रहेगा। तो इस प्रकार से भी सभी लोग क्या होंगे, इनके प्रति, बिरसा मुंडा के प्रति क्या होंगे, आकर्षित होना प्रारंभ हो जाएंगे। तो बिरसा जो भगवान रहेंगे तो इस प्रकार से एक स्वर्ण युग की कल्पना करेंगे और सभी जो आदिवासी जो लोग हैं या जिनके जो लोग हैं इस प्रकार के स्वर्ण युग की ओर आकर्षित होना भी प्रारंभ कर देंगे। तो हमारा ये जो चैप्टर है यहीं पर समाप्त होता है। आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यदि आप मेरे हैंड रिटन नोट्स या वीडियो परचेस करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर आप मुझे कॉल या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तब तक के लिए थैंक यू सो मच, शुक्रिया, धन्यवाद, गुड नाइट, सब खैर, शुभ रात्रि।